C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है रेडियो बाल पत्री का रंगोली रंगोली कारिक्रम में आप सब का स्वागत है दोस्तों आज इस कारिक्रम में हम आपको कुछ तारवाद्यों से परिचित कराएंगे तारवाद्यों में अनेक वाद्य हैं जिन में तीन वाद्य प्रमुक है ये वाद्य हैं सरोद, संतूर और सितार हम आपको बता दे दोस्तों तारवाद्य उन वाद्यों को कहते हैं जिन में संगीत की द्वनी निकालने के लिए तारों का प्रयोग किया जाता है साथियो ये ध्वनी है सरोद की भारतिय बात्य यंत्रों में सरोद का विशेश स्थान है इसे प्राचीन बात्य शार्दा बीना का विकसित रूप माना जाता है सरोद के विशय में ये भी कहा जाता है कि सन 913 इस्वी में इबन अल अब्बास नाम के एक समरकन निवासी ने इसका आविशकार किया था उसने अपने इस वाद्दे यंत्र का नाम रखा था शरूद इसी शरूद शब्द से बना सरोद इसलिए कहा जा सकता है कि सरोद मध्य एशिया से भारत आया सरोद लकडी का बना होता है जिसमें तार लगे रहते हैं इसमें चार प्रमुक तार और चार सहायक तार होते हैं इनके अलावा दो तार आधार के लिए और लगभग एक दरजन तार अनुगूंज या तरब के लिए होते हैं वादक लकडी के छोटे टुकडे से इसे बजाता है जिसे जवा कहते हैं साथियों सरोद की ध्वनी की पहचान अच्छी तरह से कर लीजिए ताकि भविश्य में कभी इसकी ध्वनी यदि आप सुनें तो समझ जाएं कि ये सरोद की ही ध्वनी है तो आईए सुने सरोद वादन तो समझ जाएं साथियों अब बारी है संतूर की संतूर अपनी सुरीली और मीठी आवास के लिए सारे संसार में जाना जाता है जब इसे बचाया जाता है तो ऐसा लगता है मानो कल कल करते हुए जरने बह रहे हैं ये कश्मीर घाटी का वाद्य है कहा जाता है कि ये शत तंत्री वीना यानी सौ तारो वाली वीना का विकसित रूप है ये वाद्य लकडी का बना हुआ होता है इसमें साथ तार लगे होते हैं वादक संतूर को सामने रखकर बैठता है और लकडी की दो डंडियों से जो आगे से मुड़ी होती है इसे बजाता है साथियों अब संतूर की ध्वनी की पहचान भी अच्छी तरह से कर लीजिए ताकि जब भी आप इसकी ध्वनी सुने तो समझ जाएं कि ये संतूर की ही ध्वनी है तो आईए सुने संतूर वादन और साथियों अब हम आपको बताते हैं सितार के विशय में भारतिय शास्त्रिय संगीत के तार वाद्यों में एक लोप्रिये वाद्य है सितार आज सितार का जो रूप हमें दिखाई पड़ता है वो शुरू में ऐसा नहीं था इस वाद्य का भी दूसरे वाद्यों की तरह क्रमिक विकास हुआ ऐसा कहा जाता है कि सितार उत्तर पश्चमी एश्या से भारत आया सितार सहतार शब्द से बना है सहतार एक प्राचीन परशियन वाद्य यंत्र था जिसमें तीन तार लगे होते थे सहतार को संगीत शास्त्र में त्रितंत्री यानी तीन तारों वाला बाद्य भी कहा गया है आज का सितार इसी सहतार का विक्षित रूप है आप इसकी ध्वनी की पहचान कर लीजिए साथियों अभी आपने सरोध, संतूर और सितार वाद्य यंत्रों के बारे में संक्षित जानकारी हासिल की और इनकी ध्वनी की पहचानगी की अंत में आईए हम आपको इनहीं बाद्यों को क्रम बदल कर सुनाते हैं आप बाद्यों के नाम पहचानिये तो सबसे पहले सुनते हैं ये बाद्य पहचाना आपने हाँ ये संतूर ही था और अब सुनते हैं ये बाद्यों ये था सरोद आपने पहचाना और अब सुनिये तीसरा बाद्य शबाश ये सितार ही था तो साथियों अब आप अच्छी तरह से सरोद संतूर और सितार को पहचान गए हैं है ना एक कम और आप अपने अध्यापक, माता-पिता या बड़े भाई भेहन की साहिता से इन वाद्यों को देखें और इनके चित्र अपनी कौपी में चिपकाएं रंगोली अभी आप सुन रहे थे C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत ये रेडियो बाल पत्रिका कारेक्रम संचालन एवं निर्माण परामर्ष प्रभुदयाल खट्टर संपाधत मंडल अजीत होरो रमेश रानी शर्मा तथा दाव दयाल चतुर्वेदी निवेदन आर्ती बक्षी ध्वन्यंकन बटिलैंग लिंग्डो निर्माण सहयोग वंदना अरिमर्दन तथा आलेक निर्माण एवं प्रस्तुती अजीत होरो